Hello everyone, this is Rahul Meena. Welcome you all in the official YouTube channel of Adda24 7. So दोस्तों, IFSCA vacancies तो आपके सामने है। अब हम में से काफ़ी सारे बच्चे सिलेबस को लेकर भी कंफ्यूजन में होंगे। सो दोस्तों, आज का जो सेशन रहेगा सिलेबस को लेकर ही रहेगा। तो सिलेबस से रिलेटेड जितने भी डाउट्स होंगे आपके सारे के सारे क्लियर हो जाएंगे आज, क्योंकि आज हम लोग कंप्लीट डिटेलिंग करने वाले हैं IFSCA के सिलेबस को लेकर। फेज़ वन की हो बात हो या फिर फेज़ टू की बात हो, तो बिना किसी देरी के आइए ज़रा सेशन की शुरुआत करते हैं। उससे पहले दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर ले, ताकि जो भी कोई अपकमिंग क्लासेस हो, वीडियोस हो, उनके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। और किसी भी एग्जाम के लिए अगर प्रिपरेशन कर रहे हैं आप लोग, तो आपके मोबाइल फोन में adda24 7 का जो एप्लीकेशन ऐप है ये होना चाहिए दोस्तों। इस एप्लीकेशन ऐप पर काफ़ी सारा फ्री कंटेंट मिलता है आपकी प्रिपरेशन के लिए। डेली आपको हर सब्जेक्ट के लिए क्विजेज मिलती है, ताकि नए क्वेश्चन के साथ आप अपनी प्रैक्टिस भी कर पाएँ प्रॉपर वे में। चलिए, एक और इंपॉर्टेंट चीज़ आप सभी के लिए है। I hope आप लोग सब लोग जानते हैं कि adda24 7 पर फिलहाल 81% का डिस्काउंट चल रहा है विथ डबल वैलिडिटी सारे महापैक्स के ऊपर। तो सबसे बेस्ट ऑप्शन आपके लिए बन जाता है दोस्तों बैंक महापैक प्लस या फिर Regulatory Bodies का महापैक। बस आपको रेफरल कोड का ध्यान रखना है कि आपको वाई सात सौ दस रेफरल कोड यूज़ करना है, Y seven one zero referral code use करना है, ताकि मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ आप किसी पेड बैच में एडमिशन ले पाओ। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो दोस्तों, IFSCA के अंदर अभी तक हमने कई सारी चीज़ें आपके साथ डिस्कस कर ली है। सैलरी आप जानते हो, सैलरी काफ़ी बढ़िया है, पर्क्स, अलाउंसेस, बेनिफिट्स, है ना। उसके साथ साथ ही पोस्टिंग, है ना, हमारी, अ, अगर आपकी किस्मत अच्छी रही तो आपकी पोस्टिंग अब्रॉड में भी हो सकती है, है ना, ठीक है, वो चीज़ हो गई। उसके अलावा दोस्तों, अब अगर बात कर लें कि सिलेबस को लेकर, क्योंकि वो जानना ज़रूरी है कि सिलेबस क्या होगा सर इसके अंदर, क्या हम इस एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर भी पाएंगे या फिर नहीं कर पाएंगे, है ना। चलिए, तो बिना किसी देरी के आगे बढ़ते हैं थोड़ा। आपको पता है कि दोस्तों तीन फेज का एग्जामिनेशन है, इसके अंदर paper one, phase one, phase two और इंटरव्यू, है ना। अब फेज वन की भी अगर बात करोगे तो उसमें दो पेपर आपके पास है, पेपर वन हंड्रेड मार्क्स का, पेपर टू आपका हंड्रेड मार्क्स का होगा, है ना। वैसे फेज टू की अगर बात कर लें, जो कि मेंस का एग्जामिनेशन कहलाता है, इसके अंदर भी दो पेपर, पेपर वन हंड्रेड मार्क्स का, पेपर टू आपका हंड्रेड मार्क्स का, है ना। फिर आपका थर्ड फेज है जो कि आपका इंटरव्यू वाला पार्ट होता है, ठीक है। जो फाइनल सिलेक्शन होता है दोस्तों, उसमें मतलब फेज वन तो आपका क्वालिफाइंग इन नेचर है, इसको क्वालिफाई करके आपको यहाँ जाना है। और फाइनल सिलेक्शन में ये वाला जो पार्ट होता है आपका, इसका 85% वेटेज होता है, और इंटरव्यू का देखा जाए तो 15% का वेटेज आपका इंटरव्यू का रहता है, और 85% का वेटेज आपका फेज टू का रहता है आपके फाइनल सिलेक्शन में, ठीक है। तो ज़रा देख लेते हैं एक बार सिलेबस को। सो दोस्तों देखो, अगर हम बात कर लें फेज़ वन के पैटर्न, एग्जामिनेशन पैटर्न की, तो फेज़ वन का जो पेपर वन है आपका, जो फेज़ वन का पेपर वन है दोस्त, है ना, तो यहाँ पर आपके चार सब्जेक्ट्स हैं जिसके अंदर जनरल अवेयरनेस है, रीजनिंग एंड लैंग्वेज हो गया, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड हो गया, और रीजनिंग आपका रीजनिंग सेक्शन हो गया, है ना। तो इन सभी में 25 25 मार्क्स आने आपके, 25 25 क्वेश्चंस आपने आने हैं इसमें। टोटल 100 मार्क्स का पेपर है और आपको 60 मिनट का टाइम ड्यूरेशन मिलेगा, लेकिन, लेकिन सिर्फ और सिर्फ आपका 30% आपको लेके आना है। इसमें किसी तरह की कोई सेक्शनल कट ऑफ नहीं है, आपको ओवरऑल मिलाकर आपके 30% स्कोर करना है।
लेकिन हाँ, नेगेटिव मार्किंग जरूर है इसके अंदर, है ना, नेगेटिव मार्किंग का तो जरूर ध्यान रखिएगा। तो फूक फूक के कदम इसके अंदर भी रखना आपको। पेपर का लेवल अच्छा रहता है, मतलब बहुत ज़्यादा सिंपल सिंपल चीज़ें भी नहीं आती इसके अंदर कि पढ़ना तो पड़ेगा दोस्त, बिना पढ़े अगर जाओगे तो फेल होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। तो पढ़ के जाएंगे आप लोग तो कॉन्फिडेंट भी रहोगे और बना भी पाओगे अच्छे से, राइट, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर भी स्पीड मैटर करेगी ही करेगी, क्योंकि साठ मिनट के अंदर आपको हंड्रेड क्वेश्चन देखना है। अब साठ मिनट के अंदर हंड्रेड क्वेश्चन अगर देखोगे तो कहीं ना कहीं टाइम आपको बैलेंस करना पड़ेगा, आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगी इसकी। टाइम मैनेजमेंट बहुत अहम रोल प्ले करेगा आपके इसके अंदर, फेज, फेज वन के पेपर वन के अंदर भी, है ना। इसको ध्यान में अच्छे से रखिएगा। अब दोस्तों अगर इसकी थोड़ी सी हम डिटेलिंग कर लें कि मतलब इसका सिलेबस जो है उसमें क्या क्या सिलेबस है, क्योंकि देखो इसका कोई सिलेबस मेंशन नहीं कर रखा है, लेकिन प्रीवियस ईयर के पेपर जो क्वेश्चन पेपर था उसको एनालिसिस करके हमने देखा कि भाई कहाँ का किस किस पार्ट से आपके क्वेश्चंस पूछे गए थे। ये पूरा का पूरा पैटर्न है, है ना, general awareness, English, quant, reasoning का ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन, मैक्सिमम मार्क्स वही ट्वेंटी फाइव, थर्टी परसेंट उसका कट ऑफ रहेगा, साठ मिनट का आपका टाइम ड्यूरेशन रहेगा। तो दोस्तों अगर सबसे पहले हम लोग बात कर लें इसमें क्वांट सेक्शन की, तो क्वांट सेक्शंस में अगर सिलेबस देखें तो ये सारे के सारे पार्ट से आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, है ना, जिसके अंदर आपका सबसे पहले अप्रोक्सीमेशन, सिंप्लीफिकेशन, ये आपका स्पीड मैथ्स का पार्ट है, बहुत ज़रूरी है कैलकुलेशंस के लिए। नंबर सीरीज जिसके अंदर मिसिंग और रॉन्ग नंबर सीरीज आती है, है ना। इनइक्वलिटी जिसके अंदर आप लीनियर इक्वेशंस और क्वाड्रेटिक इक्वेशंस देखते हो। देन फिर अर्थमेटिक पोर्शन जिसके अंदर परसेंटेज, रेशो, है ना, तो ये पार्ट और साथ साथ डीआई, तो ये ऐसा पार्ट है जिसको बिल्कुल स्किप नहीं करना है, ये तो आपको करना ही करना है, ठीक है, ये तो आपको करना ही करना है एट एनी कॉस्ट। क्योंकि देखिए परसेंटेज और रेशो पर अगर आपकी कमांड हो गई तो आप लोग डेटा इंटरप्रिटेशन के अंदर भी काम कर लोगे अच्छे से, अगर डेटा इंटरप्रिटेशन अर्थमेटिक ना हुआ तो। तो ये पोर्शन ऐसा है जो किसी भी बच्चे को छोड़ना नहीं है, अच्छे से कंप्लीट करना है इसको। उसके बाद दोस्तों ये सारे के सारे जो टॉपिक्स है ये भी आपको कवर करने हैं, जिसके अंदर आपका प्रॉफिट लॉस हो गया, S I C I, partnership, average, mixture alligation, time in work, pipes and system, problem in trains, speed time and distance, problem boats in stream, है ना, क्वांटिटी कंपैरिजन वाले क्वेश्चंस। इसी में एक पार्ट इसमें छोड़ रखा है जो कि होता है डेटा सफिशिएंसी का, है ना। तो डेटा सफिशिएंसी दोस्तों करना ही करना आपको। मेंसुरेशन भी हम लोग करेंगे, है ना, क्योंकि अदर बैंक एग्जामिनेशन का ही पैटर्न है इसके अंदर, तो मेंसुरेशन भी अपने को करना है। उसके साथ साथ परमुटेशन, कॉम्बिनेशन एंड प्रोबेबिलिटी, है ना। तो ये सिलेबस आपका रहने वाला है किसका, ये सिलेबस किसका रहने वाला है दोस्तों अपना का, IFSCA के फेज वन का, ठीक है। उसी तरह से अगर बात कर ले बुक्स की, तो बुक्स के लिए दोस्तों आप एस क्वांट प्रेफर कर सकते हो। बुक कौन सी प्रेफर कर सकते हो, एस क्वांट, इसमें काफ़ी सारा आपको अच्छा कंटेंट मिल जाएगा। एस क्वांट बेटर बुक है आपके लिए, ठीक है, इसी से प्रिपरेशन कर सकते हो। और इसके साथ साथ ही अगर आपको थोड़े से और एडवांस लेवल के क्वेश्चन चाहिए तो दक्ष बुक है दोस्त, है ना, दक्ष बुक है, उस दक्ष बुक को आप ले सकते हैं, है ना। आ, शांतनु सर की बुक है जिन्होंने अभी लॉन्च करी है दक्ष बुक, उस बुक के अंदर भी काफ़ी अच्छा कंटेंट आपको मिल जाएगा क्वांट के लिए, वो ले सकते हैं आप लोग।
उसके अलावा दोस्तों अगर रीजनिंग सेक्शन की अगर बात कर लें तो रीजनिंग सेक्शन में इन सारे टॉपिक से क्वेश्चंस मेनली देखे, देखने को मिले हैं, है ना, ठीक है। और हमने कुछ टॉपिक इसमें और भी एड ऑन कर दिए जिसके अंदर inequality, coding decoding, syllogism, machine input output, data sufficiency, arguments, alphanumeric symbol series हो गया, पजल हो गया, setting arrangement, verbal reasoning, order and ranking, arrangements and patterns, blood relation, direction distance. तो इन टॉपिक से क्वेश्चंस आने की आपकी उम्मीदें हैं, है ना, क्योंकि इनका सिलेबस जो है दे नहीं रखा है, लेकिन प्रीवियस ईयर को अगर एनालाइज करोगे तो ये सारा पार्ट मिलेगा आपको। बुक आप उसके लिए दोस्तों आप लेना चाहो तो चैंपियंस रीजनिंग ले सकते हो। इसी तरह की जो बुक है दक्ष का क्वांट, वो भी आप ले सकते हो। दोनों में से दोनों बुक्स अच्छी है, एस, एस क्वांट भी बढ़िया है, लेकिन दक्ष क्वांट में के अंदर थोड़े से एडवांस लेवल के क्वेश्चन भी आपको मिलेंगे। रीजनिंग के लिए दोस्तों ये बुक बेस्ट है। अच्छा, बुक्स को परचेस करने के लिए आपको जो रेफरल कोड यूज करना होगा Y seven one zero S, ये रेफरल कोड यूज कर सकते हो आप लोग किसके लिए, बुक्स के लिए, ठीक है। चलिए उसके बाद अगर दोस्तों बात कर ले किसकी, इंग्लिश, इंग्लिश वाले पार्ट पर, तो इंग्लिश का भी आपको पता है कि 25 मार्क्स, 25 क्वेश्चंस, तो इन सारे टॉपिक से मेनली क्वेश्चंस इसमें पूछे जाते हैं, जिसके अंदर एरर स्पॉटिंग हो गया, column based filler and sentence connectors हो गया आपके पास में, पैराग्राफ कंप्लीशन हो गया, सेंटेंस रीअरेंजमेंट हो गया, comprehension, fill in the blanks हो गया आपके पास, पैसेज हो गया, सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स हो गया, एक्टिव एंड पैसिव हो गया, direct and indirect, idiom and phrases. तो ये एस क्वांट, एस इंग्लिश वाली जो बुक है, आप इससे इस पार्ट को प्रिपेयर आराम से कर सकते हो, है ना। चलिए अब दोस्तों उसके साथ साथ ही, उसके साथ साथ ही अगर हम बात कर ले, उसके साथ साथ ही अगर बात कर ले कि सर ये वाला पार्ट तो ठीक है, हो गया हमारे पास, और अब अगर बात आती है किसकी, जनरल अवेयरनेस की, है ना, जनरल अवेयरनेस वाला जो पार्ट है दोस्तों, जनरल अवेयरनेस, तो जनरल अवेयरनेस के लिए मेनली फाइनेंशियल सेक्टर्स के क्वेश्चंस रहेंगे इसके अंदर, मेनली फाइनेंशियल सेक्टर्स के क्वेश्चंस रहेंगे, और तीन से पाँच महीने का करंट अफेयर्स इसके लिए सफिशिएंट रहेगा, है ना। तीन से पाँच महीने का करंट अफेयर्स अगर कर लिया आप लोगों ने तो सफिशिएंट रहेगा, ठीक है। अब अगर फेज वन के पेपर टू की अगर बात कर ले दोस्त, तो फेज वन का जो पेपर टू है आपके पास, इसके अंदर भी अगर देखोगे तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ही है। अब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस कहाँ कहाँ से, आपके जनरल नॉलेज वाले पार्ट से, current events and national international importance, economics and social developments, sustainable developments, poverty, inclusion and demography, commerce, accountancy, management, finance and costing, इन सारे पार्ट्स पे आपसे क्वेश्चंस पूछे गए थे, पूछे जाएंगे, मतलब ये पूरा सिलेबस इसका पार्ट है। अब इसको भी अगर देखोगे आप लोग तो ये भी पूरा हंड्रेड मार्क्स का है, है ना। वहीं वैसा ही लीगल स्ट्रीम वाले बच्चे हैं, उनके लिए तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेंगे किसमें, specialised subject related to streams, right, ये भी आपका हंड्रेड मार्क्स है। तो दोस्तों जो बच्चे जनरल वाले हैं आपका हंड्रेड मार्क्स करेगा, साठ मिनट आपको मिलेंगे और फोर्टी परसेंट का कट ऑफ आपको यहाँ से निकालना है, ठीक है। और एग्रीगेट अगर देखोगे आप लोग तो चालीस परसेंट आपका एग्रीगेट रहने वाला है यहाँ से। अच्छा, अगर पेपर टू फेज वन के सिलेबस को लेकर अगर बात कर ली जाए, है ना, पे, पेपर टू के सिलेबस को लेकर अगर बात कर ली जाए दोस्तों, तो पेपर टू का सिलेबस आपके पास कुछ इस तरह से रहने वाला है, ठीक है, जिसको हमने यहाँ पर लिख रखा पूरी तरह से। तो पेपर टू फेज वन का, जिसके अंदर आपका जनरल नॉलेज, करंट इवेंट्स, नेशनल और इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस, है ना, ये सारा का सारा पार्ट रहेगा, जिसके अंदर आप ये मान के चलो कि हमें कम से कम तीन से चार, तीन पाँच, तीन से पाँच महीने का जो करंट अफेयर्स है वो अच्छे से करना है, है ना, जिसके अंदर जो फाइनेंशियल वाला पार्ट है उसको हमें स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा। इकोनॉमिक्स एंड सोशल डेवलपमेंट, जिसके अंदर सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो गया, पॉवर्टी हो गया, इंक्लूजन एंड डेमोग्राफिक्स, ये सारा पार्ट कंप्लीट करना है। कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी इसके अंदर आ जाएगा, मैनेजमेंट वाला पार्ट रहेगा, फाइनेंस रहेगा, कॉस्टिंग रहेगी, Indian economy and global economy, central governments initiatives scheme in financial sector. Last year दोस्तों इसको ज़्यादा डिटेल्ड में नहीं दिया था, लेकिन इस बार इन्होंने डिटेलिंग भी करी हुई है इसमें, है ना, तो जिसके अंदर आप देख सकते हो आराम से, आई भी प्रॉपरली विजिबल होगा सभी को। तो ये वाला पार्ट तो ठीक है कि जनरल नॉलेज, करंट इवेंट्स आपके पास रहेंगे, नेशनल इंटरनेशनल वाला पार्ट, तो ये कम से कम जो रहेगा आपका वही तीन से पाँच महीने का रहेगा दोस्त, थ्री टू फाइव मंथ्स का आपका करंट अफेयर्स वाला पार्ट रहेगा इसके अंदर, है ना। उसके अलावा अगर आप इकोनॉमिक्स एंड सोशल डेवलपमेंट में जाओगे तो ये सारा का सारा पार्ट है, जिसके अंदर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, अब ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के अंदर मेजरमेंट ऑफ ग्रोथ, उसके अलावा poverty alleviation and empowerment generation in India, sustainable development and in in environmental issues, social structure in India, okay, multi multiculturalism, okay, demographic trends, urbanization and migration, gender issue, social justice, ये सारा पार्ट इसके अंदर। कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी की अगर बात करें तो ये सारे के सारे पार्ट्स आपके कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी से रिलेटेड रहेंगे। इन सबको अगर देखोगे दोस्तों तो ये इनकी कई सारी जो सिमिलैरिटी है वो सेबी और आरबीआई के अंदर भी आपको मिलेगी, है ना। कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी वाला पार्ट अगर देखोगे तो सेबी के अंदर भी मिलता है आपको, आरबीआई के अंदर भी मिलता है। तो मतलब काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आप लोग अदर एग्जामिनेशन के लिए भी पढ़ने वाले हो, तो बहुत ज़्यादा अलग नहीं रहेगा इसके अंदर, है ना। ये पेपर टू है आपका फेज वन का। कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी के अंदर अगर देखो तो accounting as a financial information system हो गया, accounting standards with specific reference to accounting for depreciation हो गया, कैश फ्लो स्टेटमेंट्स हो गया जिसके अंदर फंड फ्लो स्टेटमेंट्स है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स एनालिसिस हो गया, रेशियो एनालिसिस हो गया इसके अंदर, है ना। Accounting accounting for share capitals, employ employees stock options, preparation and presentation of company financial accounts. तो ये सारा पार्ट तो आपको सेबी के अंदर भी देखने को मिलेगा दोस्त, राइट। उसके साथ साथ ही अगर दोस्तों अगले पार्ट पर बात करें जिसके मैनेजमेंट वाला पार्ट है, तो मैनेजमेंट वाले के मैं के अंदर देखोगे management management its nature and scope हो गया, the role of manager in organisation, leadership style हो गया आपके पास में, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट वाला पार्ट है इसके अंदर, कम्युनिकेशन, है ना। उसके अलावा भी कॉर्पोरेट गवर्नमेंट जिसके अंदर factors affecting corporate governance, mechanism of corporate governance, तो ये सारा का सारा जो पार्ट है मैनेजमेंट वाले पार्ट में आएगा, ठीक है। तो जो रिस्पेक्टेड फैकल्टीज है वो आपको बताएंगे कि इसके अंदर क्या पढ़ने वाला है, क्या छोड़ने वाला है, क्योंकि सिलेबस को देखोगे तो बहुत ज़्यादा डिटेलिंग के साथ दे रखा है इन्होंने, है ना, ठीक है। तो इसमें ना आपको चूज करना पड़ेगा कि मुझे क्या पढ़ना है, मुझे क्या छोड़ना है, क्योंकि फेज़ वन जो है वो क्वालिफाइंग इन नेचर है, मतलब क्वालिफाई करना आपको फेज़ वन। फेज़ टू में फेज़ टू में ये वाला पार्ट नहीं है, फेज़ टू का सिलेबस अलग है, है ना। इस एग्जामिनेशन में फेज़ टू का पेपर टू का जो सिलेबस है वो डिफरेंट है, राइट। ये आपका सिर्फ फेज़ वन पेपर टू है आपका, राइट। उसके अलावा फाइनेंस में अगर देखोगे तो फाइनेंस सिस्टम है आपके पास में, और role and function of Regulatory Bodies in financial sector. तो दोस्तों ये सारा पार्ट आपको सेबी के अंदर भी देखने को मिलेगा, है ना, ये वाला पार्ट। फाइनेंशियल मार्केट्स हो गए आपके पास में, जिसमें primary, secondary markets, forex, money bond, equity, ये सारा पार्ट है। एंड जनरल टॉपिक्स में अगर देखोगे आप लोग तो बेसिक्स ऑफ डेरिवेटिव्स, डेरिवेटिव्स है, forward, futures and swap, recent development in financial sector हो गया, financial inclusion, use of technology, alternate source of finance, private and social cost benefits, public private partnership, ये सारा पार्ट इसके अंदर रहने, रहने वाला है। फिर और भी देखोगे आप लोग तो डायरेक्ट इनडायरेक्ट टैक्सेस से रिलेटेड है, inflation, deflation, trends, estimates, consequences and remedies. तो बहुत सारा जो पार्ट है इसका वो आपको कहीं ना कहीं सेबी के एग्जामिनेशन, जो सेबी का सिलेबस है दोस्तों, उसमें भी आपको देखने को मिलता है, राइट। तो काफ़ी ज़्यादा सिमिलैरिटी है सिलेबस को लेकर, ठीक है। उसके साथ साथ ही अगर आगे और बढ़े आप लोग तो कॉस्टिंग में ये सारे के सारे पॉइंट्स हैं। इसके अंदर overview of cost and management accountings, methods of costing, basics of cost control and analysis हो गया, लीन सिस्टम एंड इनोवेशंस हो गए सारे के सारे, ये सब आपको देखना पड़ेगा इसके अंदर, है ना। उसके साथ साथ अगर बात करें Indian economy and global economy, Indian economy और ग्लोबल इकोनॉमी में तो demand and supply, market structure, national income, okay. उसके साथ साथ ही balance of payment, payment, foreign exchange market, inflation, monetary and fiscal policies, non banking financial institutions, role of international financial institutions, BIS, IOSCA, IMF and World Bank. ये तो इंपॉर्टेंट वाला पार्ट रहेगा इसमें ना, ये वाला पार्ट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसके अंदर। Central government initiatives, schemes in financial sectors, तो ये सारा पार्ट जो होगा आपका फेज वन के पेपर टू का है, फेज वन के पेपर टू का, जिसकी बहुत ज़्यादा सिमिलरिटी आपको सेबी के साथ भी देखने को मिलेगी। तो सेबी का भी नोटिफिकेशन आपका थर्टीन अप्रैल को देखने को मिल जाएगा डिटेल्ड वाला, राइट। तो वहाँ पर भी आप सिलेबस देखिएगा तो काफ़ी सारी सिमिलरिटी आपको देखने को मिलेगी इस एग्जाम से, है ना क्या। तो दोस्तों ये paper one, sorry paper two phase one का हो गया पार्ट। अब उसके अलावा अगर हम बात कर ले अगले IFSCA Grade A के फेज टू को लेकर, तो ग्रेड ए का जो फेज टू है इसमें आपका जो पेपर वन है दोस्तों वो तो डिस्क्रिप्टिव वाला पार्ट है, है ना। एक बार उसका अगर एग्जामिनेशन पैटर्न अगर देखिए हम लोग तो पेपर वन जो है ये कॉमन है दोनों स्ट्रीम्स के लिए, जिसके अंदर आपका इंग्लिश डिस्क्रिप्टिव रहेगा, प्रेसी रहेगा थर्टी फाइव मार्क्स का, एसे रहेगा तीस मार्क्स का, कॉम्प्रिहेंशन रहेगा आपका थर्टी फाइव मार्क्स का, ठीक है। हंड्रेड मार्क्स का पेपर रहेगा, साठ मिनट आपको मिलेंगे और तीस परसेंट का आपको कट ऑफ यहाँ से क्लियर करना है। यहाँ से आपको पेपर वन से आपका तीस परसेंट का कट ऑफ आपको क्लियर करना है, राइट। वही अगर बात कर ले पेपर टू को लेकर, तो दोस्तों पेपर टू के अंदर अब यहाँ पर देखोगे अगर तो यहाँ पर थोड़ा सिलेबस डिफर करेगा। यहाँ पर ज़्यादातर चीज़ें जो है IFSCA एक्ट से रिलेटेड है, है ना, जिसके अंदर आप देखोगे तो IFSCA एक्ट हो गया, union budget, economic survey, banking, capital market, insurance, pension funds, bullions हो गया, gift city, gift IFSCA, IFSCA, global financial centre, ETC। तो ये सारा का सारा पार्ट है जिसके अंदर आपके फिफ्टी क्वेश्चंस होते हैं, एक क्वेश्चन दोनों दो मार्क्स करेगा, मतलब थोड़े से डीप क्वेश्चंस होंगे इसमें। हंड्रेड मैक्सिमम मार्क्स आपको मिलेंगे, साठ मिनट का टाइम ड्यूरेशन और चालीस परसेंट जो है दोस्तों कट ऑफ क्लियर करना है, है ना। और वहीं अगर बात कर ले एग्रीगेट कट ऑफ की तो चालीस परसेंट का आपका एग्रीगेट कट ऑफ रहेगा। ध्यान रखिएगा फेज टू बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपका, क्योंकि फाइनल सिलेक्शन में एटी फाइव परसेंट वेटेज इसका रहता है और इंटरव्यू का पंद्रह परसेंट का वेटेज आपका इंटरव्यू का रहेगा दोस्त, ठीक है। अगर हम लोग बात कर लें डिस्क्रिप्टिव राइटिंग के लिए, तो डिस्क्रिप्टिव राइटिंग के लिए दोस्तों बुक आप adda24/7 की ये जो बुक है डिस्क्रिप्टिव वाली, इसको देख सकते हैं एक बार, है ना। रेफरल कोड यूज करिएगा Y seven one zero S इस बुक के लिए, ठीक है। अगर आप लेना चाहे बिल्कुल ले सकते हैं, अदरवाइज आपको थोड़ा सा अपने ऊपर काम करना पड़ेगा एडिटोरियल वाले पार्ट पर कि एडिटोरियल हम, क्योंकि देखो आपको डेटा तो चाहिएगा, कंटेंट तो चाहिएगा डिस्क्रिप्टिव राइटिंग के लिए, तो डिस्क्रिप्टिव राइटिंग के लिए कंटेंट अगर चाहिए तो पढ़ना पड़ेगा आपको। जितना ज़्यादा पढ़ोगे उतना ज़्यादा आपके कॉन्सेप्ट्स बनेंगे, उतना ज़्यादा आप लोग चीज़ों को जानोगे और उतना ज़्यादा लिख पाओगे एग्जामिनेशन में, है ना, ठीक है। तो ये ज़रूरी है आपको लिए और इसको बिल्कुल इग्नोर ना करें। ये फेज टू का जो पेपर वन है डिस्क्रिप्टिव वाला पार्ट, पेपर वन जो है इसको बिल्कुल भी आप स्किप स्किप ना करें, बिल्कुल भी इग्नोर ना करें। इसकी प्रैक्टिस भी आपको अच्छे से करनी है। और ये तो आपका हर एक एग्जाम में काम आएगा, सेबी के अंदर भी काम आएगा आपका, आरबीआई के अंदर भी काम आएगा, है ना। तो ये तो ऐसा पार्ट है जो अपने को करना ही करना है किसी भी तरह से, इसको बिल्कुल स्किप नहीं कर सकते Regulatory Bodies के एग्जामिनेशन में, ठीक है। अब दोस्तों अगर हम बात कर ले ये सारे के सारे पॉइंट्स पर, ये सारे के सारे पॉइंट आपके पेपर टू फेज टू के हैं। तो पेपर टू फेज टू के अंदर अगर देखेंगे इसमें आप लोग, तो यहाँ पर सब उन्होंने मेंशन कर रखा है कि IFSCA act, IFSCA, IFSC, gift IFSC जो कि अपना गुजरात है, है ना, and gift gift city, global financial sectors, तो इससे रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं ये आपको सारी की सारी पढ़नी है। IFSC की जितनी IFSC की वेबसाइट से उसको विजिट करते रहिएगा, आरबीआई वेबसाइट को विजिट करते रहिएगा। हो सकता है कि आपको इस यहाँ से क्वेश्चंस आरबीआई सर्कुलर से, है ना, वहाँ से मिल जाए आपको। IFSC नोटिफिकेशन जितने भी रहते हैं उनको थोड़ा देखते रहिएगा, ठीक है। मतलब वेबसाइट पर भी विजिट करना ज़रूरी है यहाँ पर, है ना। IFSC की जो वेबसाइट है उस पर भी विजिट करते रहिएगा, वहाँ से भी कई से कई बार क्वेश्चंस बनते हैं, है ना। उसके साथ साथ ही यूनियन बजट से रिलेटेड चीज़ें, इसके अंदर concepts, approach and brand trending economic survey, उसके अलावा बैंकिंग से रिलेटेड सारी की सारी चीज़ें, इसके अंदर structure and function of financial institutes, function of Reserve Bank of India, जैसे आपसे कहा था कि आरबीआई वाला पार्ट आपको लेके चलना है, ठीक है। उसके अलावा अगर बात कर ले banking system in India, banking system in India, जिसके अंदर ये जितनी भी Regulatory Bodies भी है, है ना, उन पर भी आपको थोड़ी कमांड, मतलब उन पर भी थोड़ा ध्यान रखना है। इसके अंदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जितने भी है, जैसे सिडबी हो गया, एग्जिम बैंक हो गया आपका, नाबार्ड हो गया, एनएचबी हो गया, है ना, नाफार्ड हो गया, ईटीसी जितने भी है, है ना, उन सबको आपको ध्यान रखना है। तो नोटिफिकेशन वेबसाइट पर विजिट करना ही करना है। इसके अंदर role of information technology in banking and financial, non banking system, developments in digital payment, उसके अलावा कैपिटल मार्केट, तो कैपिटल मार्केट से रिलेटेड ये सारी की सारी चीज़ें जिसके अंदर role and function of regulatory bodies in financial sector, Primary and secondary markets, forex, money bond, equity. अब ये कहीं ना कहीं आपको फेज वन के अंदर भी देखने को मिला था पेपर टू में, है ना, कैपिटल मार्केट वाला पार्ट। उसके अलावा इंश्योरेंस से रिलेटेड चीज़ें, तो ये नहीं था उधर। इसके अंदर history of Indian insurance, principle of insurance, risk and uncertainty, legal foundation of insurance, function performed by insurers, insurance lines and products, तो ये सारा का सारा पार्ट इसके अंदर रहेगा आपके पास में। उसके अलावा पेंशन सेक्टर की अगर बात कर लें तो status of pension sector in India, types of retirement schemes in India and their features, national pension system, Atal pension Yojana, annuity plans, basic of investments, है ना। तो ये सारा पार्ट इसके अंदर रहेगा आपका फेज टू का, ठीक है। तो दोस्तों I hope ये क्लियर होगी सारी की सारी चीज़ें। तो फेज टू पेपर टू, तो फेज टू पेपर टू का इस बार उन्होंने पूरा डिटेलिंग के साथ दे रखा है कि कहाँ कहाँ से किस कि कहाँ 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 से आपके क्वेश्चंस बनेंगे। बट अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो आपको थोड़ा सा लोड ज़रूर पड़ेगा कि मुझे किस तरह के नोट्स प्रिपेयर करना चाहिए, एग्जामिनेशन के अकॉर्डिंग किस तरह के क्वेश्चंस की फ्रेमिंग हो सकती है, है ना। अगर कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज आप कोई पेड बैच ज़रूर ले ले, ले लीजिएगा, ठीक है। हम ये नहीं करेंगे भाई पेड बैच लेना ही है आपको, आपकी चॉइस है, लेकिन फिर भी जब हम सिलेबस देखते हैं ना तो सिलेबस के अंदर हमें ये पता होना चाहिए कि ये तो पूरा सिलेबस दे रखा है इन्होंने, लेकिन हमारे काम का कौन सा है, क्या क्या चीज़ें इसके अंदर पढ़नी है और जितना दे रखा है उसको किस वे में अपने को पढ़ना है ताकि सारी चीज़ें प्रॉपर वे में कंप्लीट हो जाए अपनी, है ना, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, सिलेबस तो पूरा है आपके पास, लेकिन अब इसको किस तरह से पढ़ना है, क्या पढ़ना है, वो कोई एक प्रॉपर मेंटोर अगर आपके पास हो तो वो अच्छे से आपको गाइड कर पाएंगे, है ना। साथ साथ ही दोस्तों अगर लीगल वाले बच्चे जो हैं, लीगल स्ट्रीम के हैं, तो पेपर वन जो पेपर वन सॉरी जो फेज़ वन होगा आपका पेपर टू का, तो फेज़ वन पेपर टू आपका ये सारे के सारे पार्ट्स है जिससे आपके क्वेश्चंस पूछेंगे, पूछे जाएंगे मेनली, है ना। और हर एक पार्ट का वेटेज आपको दे रखा है कि किसका कितना वेटेज है basically. So constitute constitution of India, तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में बीस परसेंट का वेटेज है, ये अलग अलग पार्ट्स है। कॉन्ट्रैक्ट लॉ पच्चीस परसेंट का वेटेज है इसका। कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर तो ट्वेंटी फाइव परसेंट का इतना इसका वेटेज रहेगा, जिसके अंदर ये सारे पार्ट्स भी इसमें आएंगे, है ना। The limitation act हो गया, ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट हो गया आपके पास है, आर्बिट्रेशन हो गया इसके अंदर, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ हो गया इसके अंदर, है ना। उसके साथ साथ अगर यहाँ पर देखोगे सो ये मतलब ये सारा का सारा पार्ट जो है, जो लीगल वाले बच्चे हैं ये उनके लिए है। लेकिन लीगल के लिए आपको पता है कि दो वैकेंसीज हैं, है ना, बाकी सारी की सारी जो वैकेंसीज है वो जनरल स्ट्रीम के लिए है। तो पेपर टू है फेज़ वन का, वैसे ये पेपर टू आपका रहेगा किसका, फेज़ टू का, है ना। पेपर टू आपका फेज़ टू का रहेगा, जिसके अंदर क्रिमिनल लॉ है तीस परसेंट का वेटेज जिसका रहेगा, लॉ ऑफ एविडेंस हो गया, फिर आपके पास है कॉर्पोरेट लॉज हो गया इसके अंदर, और फिर IFSCA act and the following acts. तो IFSCA act और फॉलोइंग एक्ट जितने भी यहाँ से भी क्वेश्चंस आपके पूछे जाएंगे, जिसके अंदर the reverse Reserve Bank of India Act हो गया, द इंश्योरेंस एक्ट हो गया, बैंकिंग रेगुलेटरी एक्ट हो गया आपके पास में, the Security Contract Regulation Act हो गया, the Deposit Insurance and Credit Guarantee Corporation Act आपके पास है, the General Insurance Business, the Security and Exchange Board of India SEBI Act हो गया, द डिपॉजिटरी एक्ट हो गया, the Insurance Regulatory and Development Authority Act, the Foreign Exchange Management Act. मतलब ये जितने भी पार्ट्स है इन सबको भी आपको कवर करना है। इसका चालीस परसेंट का वेटेज आपका रहेगा फेज टू पेपर टू के अंदर। सो दोस्तों ये पूरा का पूरा सिलेबस था मेनली, है ना। आई होप ये सिलेबस आपको पूरी तरह से क्लियर होगा। और उसके बाद में फाइनली आपका रहता है एक इंटरव्यू, है ना। और जो फाइनल सिलेक्शन डन होता है वो फेज टू जिसका 85% वेटेज है और इंटरव्यू जिसका 15% वेटेज है, है ना। इन्हीं पर आपका जो है फाइनल सिलेक्शन जो है दोस्तों डन होगा, ठीक है। तो आई होप ये सारी सारी की सारी चीज़ें जो है आपको क्लियर होगी, है ना। सेशन को ज़्यादा लंबा नहीं करते हैं, तो ये पूरा का पूरा सिलेबस है जो इन्होंने मेंशन कर रखा है, ठीक है। तो इसको प्रॉपर वे में पढ़िएगा, आपने पूरा देख लिया, आप किस तरह से आपको प्रिपेयर करना है ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप किसी पेड बैच के थ्रू प्रिपरेशन करने वाले हो तो adda24 7 के साथ जुड़ सकते हो। adda24 7 के पर आपको IFSCA का पेड बैच मिलेगा ज़रूर से, उसके साथ आप अपनी प्रिपरेशन प्रॉपर वे में कर सकते हो, ठीक है। चलिए सो दोस्तों बस आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं, बाकी फिर मिल देंगे अगले सेशन में, ठीक है। तो देखिए लास्ट थिंग सिर्फ इतनी सी कि अगर आप में से कोई बच्चा किसी पेड बैच के थ्रू अपनी प्रिपरेशन करने वाला है, अब IFSCA की प्रिपरेशन आपको करनी है या सेबी की करनी है या फिर नाबार्ड की करनी है या फिर आरबीआई की आपको करनी है, तो आपके पास एक कंप्लीट पैकेज होना चाहिए, है ना। उसके अंदर आपको live classes, video classes, test series, e books सब कुछ मिलता है। साथ साथ ही phase one, phase two, interview, spoken English की क्लासेस, पर्सनालिटी डेवलपमेंट की क्लासेस सब कुछ मिलती है। तो दोस्तों वो ऑप्शन बनता है आपके लिए बैंक महापेक प्लस। या तो बैंक महापेक प्लस आप ज्वाइन कर लें, बैंक महापेक प्लस, या फिर Regulatory Bodies का महापेक, है ना, या फिर इंडिविजुअल बैच ज्वाइन कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। ध्यान रखिएगा डबल वैलिडिटी के साथ साथ आपको 81% का डिस्काउंट भी मिलेगा, वन परसेंट एप्लीकेशन ऐप के थ्रू मिलेगा एक्स्ट्रा। आपको करना क्या है, एक रेफरल कोड यूज करना है जो कि होगा वाई सेवन वन जीरो। इस रेफरल कोड को यूज कर आप यूज करके आप मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकते हो किसी भी पेड बैच में, राइट। तो दोस्तों आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। अगर कोई बच्चा एडमिशन लेना चाहे बिल्कुल इसके थ्रू ले सकता है एडमिशन। और काफ़ी सारे एग्जाम है नेशन है अपकमिंग, तो आई थिंक आपको बैंक महापेक प्लस के लिए ज़रूर से जाना चाहिए दोस्तों। बैंक महापेक प्लस के लिए जाओगे तो मैक्सिमम डिस्काउंट आपको मिलेगा डबल वैरायटी के साथ साथ, और काफ़ी सारे बैचेस उसके अंदर मिल जाएंगे आपको, राइट। तो कोई भी पेड बैच अगर परचेस करेंगे तो ये रेफरल कोड आपको यूज़ करना है, है ना। और बुक्स के लिए आपको रेफरल कोड जो यूज़ करना है वाई सेवन वन जीरो एस जो होगा बुक्स के लिए होगा, और ये किसी भी पेड बैच के लिए वाई सात सौ दस, वाई सेवन वन जीरो। तो दोस्तों मिलते हैं अगले सेशन में। Thank you so much for joining this session and bye bye, take care.